Hello friends and welcome back to my channel. लेके आई हूँ आज फिर से Amazing Kitchen tips और कुछ बढ़िया सी रेसिपीज़ जो आपका वक्त भी बचाएगा और साथ ही में आपका काम भी आसान करेगा। पसंद आती है थोड़ी सी भी वीडियो तो फ्रेंड्स लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, वो भी घंटी के साथ। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। चलिए फ्रेंड्स टिप नंबर वन देख लेते हैं। तो आज मैं ब्रेड पकोड़े बनाने का जो बैटर है उसे आप बिना तेल पिए पकोड़े कैसे बनाएँ, एकदम हलवाई स्टाइल, इसकी टिप दूँगी। तो हलवाई क्या करते हैं, सबसे पहले महीन बेसन यानी कि बॉम्बे बेसन यूज़ करते हैं और उसके बाद उसमें अजवाइन, थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक डाल दे स्वाद अनुसार और उसको मिक्स कर ले। सबसे पहले टिप के बेसन आपका बहुत ही महीन होना चाहिए। और दूसरी बात, जब भी आप पकौड़े का बैटर बनाएँ तो पानी को थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसका लम्प फ्री बैटर बनाना है। कुछ चीज़ों का अगर आप ध्यान रखेंगे बिल्कुल भी आपके पकौड़े तेल नहीं पिएंगे। फ्रेंड्स पूरी टिप आज आपको मैं बताऊंगी। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और सबसे मेन पॉइंट यहाँ ये है कि आपको इसको कवर करके पंद्रह मिनट के लिए एटलीस्ट रेस्ट करना है ताकि आटा अच्छी तरह से सेट हो जाए। पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए आटा एकदम स्मूथ और सॉफ्ट हो चुका है। अब इसको सॉफ्ट बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच बेकिंग पाउडर। तो दो चम्मच बेसन में आधा चम्मच बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे और इसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। ये दोनों चीज़ डालने से जो हमारे पकौड़े हैं बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और तेल भी नहीं पीते। अब एक और टिप आपको यहाँ बताना चाहती हूँ कि ये दोनों ऐड करने के बाद आपको इसको पाँच मिनट के लिए अच्छी तरह से विस्क करना है ताकि हमारा जो बैटर है वो एकदम अच्छी तरह से फूल जाए, फ्लफी हो जाए और स्मूथ हो जाए। तो विस्कर की हेल्प से पाँच मिनट एटलीस्ट आप इसको फेंट ले। तो यही है सारे सीक्रेट टिप्स पकोड़े बनाने के, बहुत ही बढ़िया वाले। तो यहाँ ब्रेड पकोड़े मैंने तलने रख लिए हैं और ये देखिए सुपर सॉफ्ट और एकदम टेस्टी ब्रेड पकोड़े बनके रेडी है। इसकी पूरी रेसिपी भी मेरे चैनल पे जल्द ही आने वाली है। इसको चलिए कट करके बता देती हूँ कितने सॉफ्ट बने हैं और एकदम परफेक्ट बने हैं बिना इसमें तेल अंदर भरे। ऐसे पकोड़े आप बनाएं तो इसका बैटर बनाने के टाइम पे ये सारी जो टिप्स आज बताई है उसको ज़रूर ध्यान में रखें। बेकिंग सोडा के बदले बेकिंग पाउडर ऐड करके देखें, आपका भी फेवरेट हो जाएगा फ्रेंड्स। और आपको कैसी लगी ये टिप उसके लिए भी कमेंट करिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, तो ये अदरक को लेकर है। अभी इस सीज़न में स्पेशली अदरक बहुत ही सस्ता आता है। इस टाइम पे मैं इसे स्टोर करके रख लेती हूँ। बहुत सारे टिप्स अदरक के रिलेटेड मैंने ऑलरेडी शेयर करी हुई है। अदरक का जो स्किन होता है ऊपर का वो बहुत ही पतला होता है, इसलिए इसको कभी पिलर से नहीं करना चाहिए। आप हमेशा इस तरह से कोई आपके पास जो चम्मच है उसके हेल्प से आप करें, या छुरी के बैक साइड से आप इस तरह से इसको स्क्रेप करें। इससे सारा इसमें जो छिलका होता है, कॉर्नर कॉर्नर का छिलका होता है, वो सब भी उतर जाएगा। बट आज मैं अदरक की ना बात करके इसके छिलके की बात करूँगी। जी हाँ फ्रेंड्स, अदरक की नहीं बात कर रहे हैं हम, इसके छिलके की बात कर रहे हैं जो अक्सर हम डस्टबिन में फेंक देते हैं। बट ये छिलके में भी बहुत ज़्यादा फ्लेवर होता है, इसलिए आपको अदरक को पहले अच्छी तरह से वॉश करना है, फिर इसके छिलके को उतारना है। और इसके छिलके को आप क्या करें, अब मैं यहाँ एक किलो अदरक लेके आई हूँ, तो एक किलो अदरक को छील कर इसका जो छिलका है उसको मैं एक प्लेट में रख के धूप लगा दूँगी, यानी कि उसको ड्राई कर लूँगी। इससे क्या होगा ये आगे हम देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सारे छिलके को इस तरह से ड्राई कर लिया है। अब आप चाहें तो इसका पाउडर बना सकते हैं या इसी तरह से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी ढेर सारा फ्लेवर होता है फ्रेंड्स अदरक का, तो इसके छिलके को कभी फेंकना नहीं चाहिए। इसे अच्छी तरह से वॉश करने के बाद आप छिलका उतारेंगे ना तो इसके छिलका भी आप रीयूज़ कर सकते हैं। अब मैं क्या करती हूँ, चाय पत्ती का जो डब्बा होता है उसमें ये अदरक के छिलके को भर देती हूँ और अच्छी तरह से इसको शेक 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 कर लेंगे, यानी कि मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, आपको जितना चाहिए उतना आप इसमें ऐड कर लें और इसको अच्छी तरह से मिला लें। इससे क्या होगा, जब भी आप चाय बनाएंगे तो आपको अदरक का भी फ्लेवर आएगा, आपको ऊपर से अदरक डालने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो ये जो हमने सुखाया है अदरक के छिलके को, इसको एयरटाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं। दूध बना रहे हैं बच्चों के लिए, उसमें भी आप इसको ऐड कर सकते हैं। कैसी लगी टिप कमेंट करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, अगली टिप भी डेफिनेटली आपको पसंद आने वाली है। तो सर्दियों के मौसम में जैसे मैंने पहले भी कहा अदरक बहुत सस्ते मिलती है, तो आज मैं अदरक की बहुत ही बढ़िया रेसिपी बताऊंगी, यानी गटागट बनाना बताऊंगी जो हम मार्केट से ख़रीद के खाते हैं, बट आज हम घर पे बनाने वाले हैं। तो अच्छी तरह से अदरक को मैंने छील कर वॉश करके सुखा लिया, यानी कि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप इस तरह से इसको कट कर लें ताकि इसको पीसने में आसानी हो। अब आप मिक्सी जार ले लें और सारे अदरक को इस तरह से कर लें। आपको जितना बनाना है उतना आप ले सकते हैं। आगे मैं आपको इसकी क्वांटिटी बताती हूँ। इसको बिना पानी के आपको पीस लेना है, बिल्कुल भी हमें इसमें पानी नहीं ऐड करना है। ये देखिए, इसको इस तरह से चलाते हुए अच्छी तरह से इसका पेस्ट बना लें। चलिए इसके गटागट बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए पैन ले लिया है और इसमें हम ये डाल देंगे। ये जो अदरक का पेस्ट है ये आधा कप है, तो उसके अकॉर्डिंगली ही अब हम सारे मेजरमेंट डालेंगे। तो कोई भी कप सेट कर लीजिए, उसके अकॉर्डिंगली ले लीजिएगा। इसको सबसे पहले हम थोड़ा सा पका लेंगे ताकि इसका मॉइस्चर खत्म हो जाए। ये देखिए, ये पैन छोड़ने लग गया है। एक दो मिनट में इसका मॉइस्चर खत्म हो जाएगा। अब जितना मैंने यहाँ अदरक का पेस्ट लिया है उतना ही मैं इसमें गुड़ डालूंगी। जैसे आधा कप मैंने अदरक का पेस्ट लिया है तो मैं आधा कप ही गुड़ डालूंगी। ये देसी गुड़ का मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, और सर्दियों के मौसम में गुड़ भी हमें खाना चाहिए। और अदरक तो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, सर्दी खांसी जैसे बीमारी से हमें दूर रखता है। गुड़ जैसे ही पिघल जाए तब हम और इंग्रेडिएंट्स ऐड कर लेते हैं। एक चम्मच इसमें भुना जीरा का पाउडर ऐड करेंगे, आधा चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे चटपटा बनाने के लिए, थोड़ा सा हींग डालेंगे एक चौथाई चम्मच के करीब, काला नमक डाल देंगे आधा चम्मच से भी कम और ब्लैक पेपर पाउडर यानी काली मिर्च का पाउडर आधा चम्मच डाल देंगे और सेंधा नमक मैंने आधा चम्मच से भी कम डाला है। नमक आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको एक मिक्स दे देंगे। अब इसको और अच्छा बनाने के लिए इसमें आधा लेमन का जूस डाल देंगे। इसमें विटामिन सी आ गया जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और सर्दी, खांसी ऐसी बीमारियों से हमें दूर रखता है। अच्छी तरह से इसे पका लेंगे अब हम। ये देखिए। अब इसको और भी अच्छा बनाने के लिए इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच मुलेठी का पाउडर, जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। फ्रेंड्स, ये आपके आयुर्वेदिक शॉप में आपको मिल जाएगा या ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा। इसको मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप, यानी जो कटोरी हमने भर के लिया था ना, बस उसका एक चौथाई भाग हम इसमें आमचूर पाउडर डालेंगे। क्योंकि अदरक थोड़ी तीखी होती है, इसलिए आमचूर पाउडर से इसको एक बेस मिल जाएगा और इसमें बहुत ही बढ़िया स्वाद भी आ जाएगा और विटामिन सी से भी भरपूर होता है। तो ये देखिए, पैन छोड़ने लग गया है। अब इसे हम एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेते हैं और हल्का सा हम इसे ठंडा कर लेंगे, क्योंकि गरम गरम में हम नहीं बना सकते, हल्का ही हमें इसे ठंडा करना है। जब हल्का ठंडा हो जाए, हम ले लेंगे यहाँ शुगर का पाउडर। बस मैंने चीनी को मिक्सी में पीस लिया था और इस तरह से पाउडर बना लिया है। अब आपको सबसे पहले हथेली पे और फिंगर पे इस तरह से पाउडर ले लेना है और फिर आपको ये छोटा सा भाग ले लेना है और इसकी गोली बना लेनी है। गुड़ चिपचिपा होता है, इसलिए आपको शुगर लेना ही पड़ेगा और मॉइस्चर ना पकड़े इसलिए आपको इसको शुगर से लपेटना ही पड़ेगा फ्रेंड्स, और कोई ऑप्शन नहीं है यहाँ। तो इस तरह से आप ले लें। अगर आप डायबिटिक हैं और आप नहीं खा सकते तो आप ये पेस्ट बना के रख सकते हैं, इसको फ्रिज में रख लें और फिर थोड़ा-थोड़ा करके आप इसे खाते जाएं। बट इसको पूरा नहीं पकाइएगा इस हद तक, आप इसको थोड़ा सा ऐसे ही गीला रहने दें और फ्रिज में ही रखें तो फिर ये आप आराम से खा सकते हैं। चलिए गटागट की बात करूँ, ये देखिए एकदम बढ़िया से बने हैं, एकदम साफ तरीके से आप घर पे बना सकते हैं। तो खाने से पहले आप इसे ले लें, आपके डाइजेशन में ये हेल्प करेगा फ्रेंड्स। आपकी बॉडी में पेन है, आपको जोड़ों में दर्द होता है तो भी ये बहुत ही अच्छा है फ्रेंड्स। इम्यूनिटी को तो बूस्ट करता ही है, सर्दी खांसी गले में दर्द ये सारी बीमारी भी कोसों दूर रहती है। ये देखिए एकदम बढ़िया हमारे गटागट बनके रेडी है। इसको आप कोई भी कांच की बोतल में स्टोर करें, दो महीने तक आप आराम से इसे बाहर स्टोर कर सकते हैं। ठंडियों के मौसम में अगर आपके यहाँ गर्मी है तो फिर आप इसको फ्रिज में ही स्टोर करें, क्योंकि गुड़ है तो इसमें मॉइस्चर पकड़ता है फ्रेंड्स, तो अच्छी एयर टाइट कंटेनर में ही इसको स्टोर करें। कैसी लगी ये टिप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips एंड रेसिपी? कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। और हाँ, अगर आपके पास कोई अनोखी टिप या रेसिपी हो तो आप मुझे लिख के भेज सकते हैं, या कोई सजेशन हो, फीडबैक हो मेरे चैनल के लिए, तब भी आप मुझे ज़रूर लिख के भेजिए। आपकी कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ तो लाइक कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आए, और अगर यूज़फुल लगे तो दूसरों को भी शेयर करिएगा। सब्सक्राइब करिए घंटी के साथ ताकि आपको सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके, और ये बिल्कुल भी फ्री है। Till then take care, bye bye.